हेलो दोस्तों, मैं हूँ राकेश राठौर और स्वागत है मेरे YouTube channel RR technical में। हम डीजल मैकेनिकल syllabus के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, जिसमें पार्ट ए और पार्ट बी के रूप में मैंने दो पार्टों में डिवाइड करा है syllabus को। तो जैसे हम पहले जो पार्ट ए के syllabus के बारे में बात करी थी, उसमें हमने देखा था कि जो भी यूनिटें मिलती है कुछ ट्रेडों के लिए वो सेम होती है। जैसे अगर हम फीटर की बात करें, टर्नर की बात करें, डीजल की बात करें, मोटर मैकेनिक की बात करें, एयर कंडीशनर की बात करें, तो इन ट्रेडों में जैसे फर्स्ट ट्रेड इंट्रोडक्शन, उसके बाद सेकंड यूनिट है हैंड टूल, पावर टूल, उसके बाद welding technology, heat treatment process, ये वाले जो सब्जेक्ट होते हैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रीशियन के जो भी पोर्शन रहते हैं वो सभी जगह सेम होते हैं। तो अगर हम फर्स्ट जो चैप्टर पार्ट ए के बारे में जितने भी लेक्चर लगेंगे तो वो सभी ट्रेडों के लिए उससे उसकी भी प्रिपरेशन हो सकती है। जो फर्स्ट पार्ट के जो भी जितने भी मेरे लेक्चर रहेंगे वो fitter, turner, diesel mechanical, motor mechanical आदि ट्रेडों के लिए भी वो सेम क्लासेस हो सकती है। कुछ सब्जेक्ट में थोड़ा कुछ चेंजेस आता है, जैसे हम बात करेंगे फिटर में तो ड्रिलिंग के ऊपर ज़्यादा पूछा गया है और इसमें थोड़ा चेंजेस है। तो अब सेकंड पार्ट से हम बात करेंगे, जब सेकंड पार्ट की बात करेंगे हम तो अब यहाँ पर से स्टार्ट होता है डीजल मैकेनिकल का पूरा कोर्स। तो जो पहला चैप्टर स्टार्ट होता है वो होता है ऑटो इंडस्ट्री के बारे में। जो ऑटो इंडस्ट्री है वो किस कहाँ से स्टार्ट हुई उसके बारे में हिस्ट्री पूरी रहेगी, उसका डेवलपमेंट, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के बारे में क्या न्यू प्रोडक्ट है उसके बारे में पूरा डिस्कशन आपको देखना पड़ेगा। Brief about the transportation road system and highways के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि इससे भी क्वेश्चन आते हैं। और इसके बाद में जो नियम है national auto automation testing and R D infrastructure projects के बारे में पूरा डिस्कशन करना पड़ेगा। उसके बाद में हम बात करेंगे classification of vehicle on the base of road as per central motor vehicles rules, जो भी गवर्नमेंट के नियम होते हैं उसके हिसाब से कौन कौन सी व्हीकल्स यूज़ होती है उसके बारे में हमने देखना पड़ेगा। साथ में हम डिस्कशन करेंगे steering, transmission, body and load के बारे में। यहाँ पर आपको लेक्चर रहेंगे कि स्टीयरिंग सिस्टम क्या होता है, ट्रांसमिशन सिस्टम क्या होता है और लोड बॉडी पर कितना होता है, इसके बारे में आपको डिस्कशन करना पड़ेगा। उसके बाद हम बात करेंगे जब हमारी गाड़ी को उठाना पड़ती है तो engine hoisting, two post hoisting और फोर पोस्ट होस्टिंग के बारे में हमको डीपली इंजन और जैक्स के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, तो इसके बारे में पूरा लेक्चर होता है। उसके बाद में हमारा स्टार्ट होता है इंट्रोडक्शन ऑफ इंजन। यहाँ पर हम इंजन, इन, इन, इंजन के बारे में स्टार्ट होता है। अब यहाँ पर अब description of internal external combustion engine, engine क्या होता है, वो किस प्रकार से वर्क करता है, इसके बारे में पूरा लेक्चर आएगा। Classification of the IC engine, IC engine के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, प्रिंसिपल, वर्किंग प्रिंसिपल, और उसके बाद में फिर डिस्कशन होगा two stroke and four stroke diesel and petrol engine का, जिनको बोलते हैं इंजन के बारे में डिस्कशन होगा। उसके बाद में आता है कंप्रेशन इग्निशन इंजन, इसके बारे में चालू होगा। इसके principles of the spark ignition engine, difference between two stroke and four stroke engine, C I engine and S I engine, compression ignition engine और स्पार्क इग्निशन इंजन में हमको अंतर देखना पड़ेगा। उसके बाद रहेगा main parts of the IC engine. IC engine में कौन कौन से इंटरनल कंबशन इंजन में कौन से पार्ट्स होते हैं उसके बारे में डिस्कशन रहेगा। उसके बाद रहेगा direct injection and indirect injection technology term used in the engine, engine specification, इसके बारे में हमारा पूरा लेक्चर रहेगा। उसके बाद में हम बात कर रहे हैं study of the various gauges instrument on the desk board. Gauge जो हमारे व्हीकल रहती है उस पर बहुत सारे डेस्क बोर्ड पे बोर्ड बने रहते हैं, जिसे हम फ्यूल गेज की बात करें, टेकोमीटर, स्पीडोमीटर आदि गेजों के बारे में हमको पूरा डिस्कशन करना है। फ्यूल गेज, इंडिकेटर, है ना, पोजीशन, सीट बेल्ट, वार्निंग आदि जो भी syllabus जो डेस्क बोर्ड पे हमें दिखते हैं सिंबल, उसके बारे में डिस्कशन करना है। बैटरी, लाइट आदि के बारे में रहेगा। उसके बाद हमें देख, देखना है different types of the starting and stopping method of the diesel engine. Diesel engine को कितने प्रकार से स्टार्ट किया जा सकता है और कितने प्रकार से बंद किया जाता है, उसके बारे में पूरा लेक्चर रहेगा। उसके बाद में रहेगा procedure for dismantling of diesel engine from the vehicles. हमको डीजल इंजन को किस प्रकार से हम डिसमेंटल करते हैं उसके बारे में रहेगा। अगला टॉपिक है या अगला यूनिट बोले तो स्टार्ट हो जाती है डीजल इंजन कंपोनेंट। यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे description and the construction failure of the cylinder head. Cylinder head के बारे में बात करेंगे, उसके इंपॉर्टेंस क्या है, सिलेंडर हेड की डिजाइन किस प्रकार से होती है। उसके बाद में हम बात करेंगे types of the diesel combustion chambers, effect of the size of intake exhaust passage, heat gasket, इसके बारे में रहेगा। इंपॉर्टेंस ऑफ द टर्बुलेंस के बारे में रहेगा। उसके बाद में अगला जो टॉपिक स्टार्ट होता है वाल्व एंड वाल्व मैकेनिज्म के बारे में रहेगा, जिसमें हम बात करेंगे description and function of the engine valves, different types of material, कौन कौन से मटेरियल यूज होते हैं, types of the valve operating mechanism कौन किस प्रकार से ऑपरेटिंग करते हैं, importance of the valve seat, valve seats, interest and cylinder head, इसके बारे में हमको देखना पड़ेगा। फिर उसके बाद में रहेगा importance of the valve rotation, valve steam oil seals, size of the intake valve, valve train, valve timing diagram, concept of the various valve timing, इसके बारे में पूरा लेक्चर यहाँ से दो से चार लेक्चर बनेंगे जिसके बारे में पूरा डिस्कशन आपको कराया जाएगा। उसके बाद में आएगा description of the cam shaft drivers. Cam shaft कितने प्रकार के होते हैं, किस प्रकार से उसमें ड्राइवर मैकेनिज्म होता है, उसके बारे में डिस्कशन रहेगा। Description of the overhead cam shaft, यहाँ पर दो प्रकार की केम शाफ्ट होती है, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Importance of the cam, cam lobes, timing belt chain, timing belt and tensioner, पूरा डिस्कशन रहेगा कि केम लोब किस प्रकार से होते हैं, अगर केम लोबों का अगर घिस जाएंगे तो किस प्रकार से प्रॉब्लम आएगी, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। टाइमिंग बेल्ट किस प्रकार से काम में आती हैं, उसमें चेन जो लगी है वो किस प्रकार से टाइमिंग करती है, और टेंशनर लगाए जाते हैं कि जो भी उनका टेंशन बना रहे, वरना हमारे जो वाल्व का जो ओपन और क्लोज होना है उसमें डिस्कशन आएगा। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे description and function of the different types of the piston, piston rings and piston pins. हम पिस्टन के बारे में देखेंगे कि कितने प्रकार के पिस्टन होते हैं, उनमें किस प्रकार की रिंग लगती है। जैसे हम पिस्टन की बात करें तो दो प्रकार की रिंग होती है, उसमें कौन कौन मटेरियल होगा उसके बारे में पूरी तरह से डिस्कशन करेंगे।
कॉमन ऑफ टर्बुलेंस। फिर हम बात करेंगे कंप्रेशन रेशो क्या होता है, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Description of the function of the connecting rod, connecting rod का क्या फंक्शन है, कनेक्टिंग रॉड किस प्रकार से दिखती है उसके बारे में पूरा रहेगा, उसमें सीधापन होना चाहिए उसके बारे में पूरा रहेगा। फिर importance of the big end slip, big end bearing और स्मॉल एंड, दो प्रकार के कनेक्टिंग रॉड में हो, एंड होते हैं, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Material used of the connecting rod, big end, main bearing, यहाँ पर हम बिग जो कनेक्टिंग रॉड के बिग एंड के बारे में बात करेंगे। Shell piston pin and locking method of the piston pin, यहाँ पर हम बात भी ये भी बात करेंगे कि जब हम कनेक्टिंग रॉड में पिस्टन को किस प्रकार से कनेक्ट करते हैं, उसके लिए कौन से पिन का यूज़ करते हैं, उसके बारे में भी डिस्कशन रहेगा। उसके बाद में रहेगा डिस-, description and function of the crank shaft, cam shaft. यहाँ पर हम क्रैंक शाफ्ट और केम शाफ्ट के बीच में पूरी तरह से डिस्कशन, अंतर, वो कौन से मटेरियल की बनी है, यहाँ पर पूरी तरह से देखेंगे। उसके बाद में रहेगा engine bearings classification and location, materials used and composition of the bearing material, shell bearing and their advantage. यहाँ पर हम बेयरिंग के डिफरेंट टाइप्स का बेयरिंग, उसमें कौन सा मटेरियल लगे है, उसके क्या एडवांटेज है, इसके बारे में पूरा लेक्चर रहेगा, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। उसके बाद में अगर application of the bearing failures, its cases, care and maintenance, हमको किस प्रकार से बेयरिंग को फेलियर होने से रोक सकते हैं, उसको किस प्रकार से कम कर सकते हैं, उसका किस प्रकार से मेंटेनेंस करना है, उसके बारे में पूरा लेक्चर रहेगा। Crank shaft balancing, firing order of the engine, यहाँ पर क्रैंक शाफ्ट की किस प्रकार से बैलेंसिंग करना है, क्योंकि क्रैंक शाफ्ट रिसिप्रोकेटिंग मोशन करती रहती है तो उसको हमको बैलेंसिंग करना है, और फायरिंग ऑर्डर किस प्रकार से रहेगा उसके ऊपर भी लेक्चर रहेगा। Description of the function of the flywheel and vibration damper, यहाँ पर हम फ्लाईव्हील के बारे में डिस्कशन करेंगे, फ्लाईव्हील का क्या फंक्शन है, क्या काम होता है, किस प्रकार से वो एनर्जी को स्टोर करता है और अदर स्टोर में एनर्जी को देता है। उसके बाद में उसमें जो वाइब्रेशन होते हैं उसको किस प्रकार से कंट्रोल करेंगे, उसके लिए वाइब्रेशन डैम्पर लगाए जाते हैं, उसके बारे में पूरा लेक्चर रहेगा। Crank case, oil, oil pump, gearing timing, gears timing, chain, chain tensioner E T C, है ना। यहाँ पर हम क्रैंक केस के बारे में देखेंगे, ऑयल पंप के बारे में देखेंगे, ऑयल पंप किस प्रकार से फंक्शन करते हैं, इनके बारे में देखा जाएगा। फंक्शन ऑफ द क्लच, यहाँ पर हम क्लच के बारे में देखेंगे, और अटैचमेंट टू द फ्लाईव्हील, जो क्लच लगा हुआ है हमारी coupling units attach to flywheel से अटैच रहती है, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा, किस प्रकार से वो अटैच रहेगी और क्या-क्या उसके फंक्शन है। यहाँ पर हम बात करेंगे description of the cylinder block, cylinder block किस मटेरियल का बना होता है, उसमें क्या-क्या टाइप्स ऑफ द स्लीव होते हैं, जो लाइनर लगे रहते हैं वो किस मटेरियल के बने रहते हैं, different types of the liner, जैसे दो प्रकार के लाइनर होते हैं, वेट और ड्राई लाइनर, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Engine assembly procedure with the specific special tools and the gauge used of the engine assembly, जब हम इंजन को असेंबली करने जाते हैं तो कुछ विशेष प्रकार के टूलों का प्रयोग करते हैं, उसके बारे में पूरा लेक्चर रहेगा। Introduction to the gas turbines, compression of the single and two stage gas turbine, हम गैस टर्बाइन के बारे में बात करेंगे, वो भी single stage and double stage, और difference between the gas turbine and diesel engine के बारे में, अंतर के बारे में हम देखेंगे। उसके बाद अगला जो टॉपिक स्टार्ट होगा वो need of for cooling system. अगर हम किसी भी चीज़ को अगर हीटिंग हो रही है तो उसके लिए कूटी-, कूलिंग की बहुत ज़्यादा ज़्यादा आवश्यकता होती है। यहाँ पर हम कूलिंग सिस्टम के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम बात करेंगे हीट ट्रांसफ़र मेथड के बारे में, जैसे कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, इसके बारे में बात होगी। Boiling point, pressure, boiling point, fire point, इनके बारे में डिस्कशन होगा। कूलेंट्स प्रॉपर्टी, यहाँ पर व्हीकल कूलेंट प्रॉपर्टी के बारे में देखेंगे, कौन सी कूलेंट प्रॉपर्टी, कौन सी कूलेंट अच्छा होता है। Different types of the cooling system के बारे में बात करेंगे हम कि हम रेडिएटर का यूज़ कर रहे हैं, air condition, air cool system, water cool system, इसके बारे में पूरा रहेगा। बेसिक कूलिंग सिस्टम कंपोनेंट जैसे हम बात करेंगे, radiator coole coolant houses, water pump cooling system, thermistor, cooling fans, temperature indicator, radiator pressure cap, recovery system, turbo switch आदि के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। Then lecture start होगा need of the lubrication system. हम यहाँ पर कूलिंग सिस्टम के बाद में हम देखेंगे कि लुब्रिकेशन सिस्टम का क्या फंक्शन है, फंक्शन ऑफ the oils किस प्रकार से होता है, विस्कोसिटी क्या होती है एंड द ग्रेड, उसकी जो ग्रेड है, ऐसे इस सिस्टम के बारे में देखेंगे कि किस प्रकार से हम लुब्रिकेंट का प्रयोग करते हैं और उसके लिए कौन कौन से सिस्टम होते हैं। उसके बाद में हम सिस्टम की बात करेंगे, प्रेशर सिस्टम, उसके बाद में नॉइस रेडिएशन, वाइब्रेशन सिस्टम, है ना। उसके बाद में लुब्रिकेशन सिस्टम्स कंपोनेंट, लुब्रिकेशन के लिए सिस्टम के लिए कौन कौन से कंपोनेंट बने हैं, and description and the function of the oils, oil pump, oil pan, oil tank, pickup tube, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। Different types of the oil pump, oil filter, oil pressure, relief valve आदि के बारे में हम देखेंगे। ऑयल इंडिकेटर और ऑयल कूलर के बारे में देखेंगे। यहाँ पर हम यह जानेंगे कि ऑयल पंप, ऑयल फिल्टर और ऑयल प्रेशर, रिलीफ वाल्व का क्या फंक्शन है, इसके ऊपर हमारा लेक्चर रहेगा। उसके बाद में हम डिस्कशन करेंगे इंटेक एंड एग्जॉस्ट सिस्टम, हमारे किस प्रकार से इंटेक और एग्जॉस्ट सिस्टम होते हैं। तो description of the diesel intake and exhaust system के बारे में बात करेंगे। Function of the air compression, exhaust supercharge, intercooler, turbocharge, various turbocharger, इनके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। <clears throat> इस इंटेक सिस्टम के बारे में हम देखें तो कौन कौन से कंपोनेंट रहते हैं, कंपोनेंट रहते हैं, इसके बारे में रहेगा। Air cleaner, different types of the air cleaner, cleaner, इसके बारे में हमारे यहाँ देखेंगे। फिर इंटेक मैनिफोल्ड के बारे में हम देखेंगे, वो कौन से मटेरियल का बना होता है और किस प्रकार से वर्क करता है। Then उसके बाद में हम बात करेंगे exhaust system component. Exhaust system के लिए कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं, exhaust manifold, exhaust pipe, muffler, radiation, catalytic converter, flexible connections आदि के बारे में हम देखेंगे। किस प्रकार से जब हम एग्जॉस्ट को देखते हैं तो उसमें कैटेलिटिक कन्वर्टर लगा रहता है, मफलर लगा रहता है। मफलर एक प्रकार से उसके नॉइज़ को कम करता है। कैटेलिटिक कन्वर्टर हमारे एटमॉस्फेयर में जो हानिकारक गैसेस जाती है उसको वाष्प में कन्वर्ट करके एटमॉस्फेयर को देता है, जिससे कि हमारा पॉल्यूशन कंट्रोल होता है। इस प्रकार से यहाँ पर इसके बारे में हम देखेंगे। उसके बाद में हम डिस्कशन करेंगे fuel feed system in IC engine, petrol और डीजल में किस प्रकार से फ्यूल जाता है उसके बारे में डिस्कशन रहेगा। यहाँ पर हम gravity feed system, force feed system और main parts, fuel pump mechanism और इलेक्ट्रिक फ्यूल पंप के बारे में हम देखेंगे कि किस प्रकार से फ्यूल पंप काम करते हैं।
ग्रेविटी सिस्टम यानी जो आपने ऊपर से नीचे जाता है वो ग्रेटिव ग्रेविटी सिस्टम हो गया। फोर्स फीड सिस्टम यानी किसी प्रकार से उसको प्रेशर पंप के द्वारा पंपिंग करके जो प्रेशर से दिया जाता है वो फीड पंप सिस्टम कहलाएगा। साथ में हम मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल सिस्टमों के बारे में भी देखेंगे किस प्रकार से रहेगा। Knowledge about function working types of the carburettor, हम कार्बोरेटर के बारे में जानेंगे कार्बोरेटर किस प्रकार से वर्क करता है और किस प्रकार से वो फंक्शन यूज़ होता है। डीजल फ्यूल सिस्टम के बारे में हम देखेंगे कि diesel fuel system fuel injector किस प्रकार से कंपोनेंट करते हैं, टेक्नोलॉजी उनको किस प्रकार से क्लीन करना है उसके बारे में देखेंगे। साथ में फिर रहेगा diesel fuel system components, description and function of the diesel tanks, lines, diesel fuel filter, water separator, lift pump, plunger pump, primary pump, in line injection pump, distributor, types injection pump, diesel injectors, glow glow plugs आदि के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। किस प्रकार से जो डीजल इंजन से किस प्रकार से ऑयल वहाँ पर पहुँचता है, जहाँ हमारे कंबशन चैम्बर है उसके लिए कितने कितने लाइनें लगी रहती है, कितने पंप लगे रहते हैं, किस प्रकार से ऑयल डीजल फिल्टर होता है, इसके बारे में पूरा रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स डीजल कंट्रोल के बारे में रहेगा कि किस प्रकार से फ्यूल इंजन को सीआरडी सिस्टम जो आ चुके हैं वो किस प्रकार से उसे कंट्रोल करते हैं, hydraulic and electrical control system आ चुके हैं, इस प्रकार से पूरा इस पर लेक्चर रहेगा। देन हमारा रहेगा money marine and stationary engine के बारे में हम देखेंगे कि मरीन इंजन में किस प्रकार से डबल एक्टिंग इंजन लगे रहते हैं और वो किस प्रकार से फंक्शन करते हैं। Opposite engine, starting system, cooling system, lubrication system and supply, fuel oil hydraulic coupling discussion. फिर उसके बाद में हम बात करेंगे रिडक्शन गियर ड्राइवर के बारे में बात करेंगे, साथ में motor, generator, motors and super chargers के बारे में बात हम करेंगे। यहाँ पर मरीन सिस्टम के ऊपर then कम हमारा स्टार्ट होगा इमल्शन कम इमल्शन कंट्रोल। यहाँ पर कंट्रोल सिस्टम के बारे में रहेगा, हम किस प्रकार से वातावरण को कंट्रोल कर सकते हैं उसके बारे में हमको types of the emission characteristics के बारे में देखना पड़ेगा। और हाइड्रोकार्बन और कौन कौन से नाइट्रोजन आदि जो पार्ट्स उसमें रहते हैं उसके बारे में, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर कैसे किस प्रकार से निकलते हैं, उनको किस प्रकार से कम किया जा सकता है, इसके बारे में पूरा रहेगा। साथ में कैटालिटिक कन्वर्टर किस प्रकार से फंक्शन करता है, closed loop crank emission control किस प्रकार से होता है, इसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। यहाँ पर एग्जॉस्ट गैस के बारे में हम किस प्रकार से निकलेगी उसके बारे में पूरा रहेगा। Basic knowledge about the DC generator and AC generator, यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे जिस प्रकार से हमारी गाड़ी चलती है तो वो किस प्रकार से उसको चार्ज करती है और हमारी बैटरी किस प्रकार से चार्ज होती है, तो एसी और डीसी जनरेटर के बारे में बात करेंगे। साथ में हम बात करेंगे construction details of the alternator, alternator किस प्रकार से काम करता है, description of the charging circuit operation and alternator regulator unit ignition wiring lamp, इसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Description of the starter motor circuit, starter motor हमारा सर्किट किस प्रकार से होती है, हमारा इंजन किस प्रकार से स्टार्ट होता है, उसके बारे में पूरा डिस्कशन रहेगा। Construction of details of the starter motor, solenoid switch, common turbulence and the remedies of the starting circuit, यहाँ पर हमको इतना कुछ पढ़ना है। उसके बाद में हम बात करेंगे troubleshooting cases of the remedies, यहाँ पर इंजन नॉट स्टार्टिंग, किस प्रकार से इंजन स्टार्ट नहीं हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल का क्या फंक्शन डिपार्ट है, क्या केस है, उसके बारे में बात करेंगे। हाई फ्यूल कंजप्शन इंजन, अगर आपका जो बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑयल को कि फ्यूल को ले रहा है तो क्या दिक्कत है। Low power generation, power low low कर रहा है उसके बारे में बात करेंगे। लो है Low high engine, pressure engine noise आदि डिस्कशन रहेगा। इसी के प्रकार इसी के साथ हमारा ये पार्ट टू वाला भी इतना ख़त्म होता है। तो इस प्रकार से अगर हम देखे जाएँ तो करीब इसके भी पच्चीस से पचास लेक्चर बनने वाले हैं, क्योंकि मैं छोटे छोटे पाँच पाँच या छः छः मिनट के लेक्चर या सात सात आठ आठ मिनट के लेक्चर रहेंगे तो लेक्चर ज़्यादा होंगे, बाकी आपको देखने में सहूलियत रहेगी। और साथ में ही अगर आपको ये चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी के साथ कल जो अगले लेक्चर स्टार्ट होंगे, मैं पहले जो पार्ट ए का syllabus करा था उसे ही कंट्रोल कवर करवाने जाऊँगा, तो उसी के साथ में मेरा फर्स्ट लेक्चर कल से स्टार्ट होगा। तो syllabus आपने देख लिया है, ऐसा नहीं है कि syllabus छोटा सा है, syllabus बहुत है। आपको हर पॉइंट को अच्छे से पढ़ना है क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। यहाँ पर हम ऑब्जेक्टिव टाइप से एग्जाम की बात कर रहे हैं तो क्वेश्चन अगर आपने कोई से टॉपिक को छोड़ा तो हो सकता है कि उसी से क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पर syllabus के अकॉर्डिंग पूरा डिस्कशन हमको करना है और एक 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 टॉपिक को पढ़ना है अच्छे से, किस कारण होते हैं, क्या केस होते हैं, कि एग्जाम्पल बहुत सारे। एक अगर मैं आपको एक पर्टिकुलर एक टॉपिक पढ़ाता हूँ तो उससे आठ से दस क्वेश्चन बन जाते हैं। तो थोड़ा प्रिपेयर होकर और अच्छे मन से पढ़िए और प्लीज़ अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।